Now, the next page is page number 78, so मान के चलिए आपका question number 3 हो गया problem solving का, which I am explaining, okay, so what it is written, Nabila's mother sent her to the market to buy something, Nabila नाम की लड़की उसकी मम्मी ने उसको market बेजा है कुछ चीज़ें खरीदने के लिए, she gave her rupees 3, 245, she मतलब कौन, Nabila की मदर ने उसको rupees 245 दिये है, Nabila bought 1 kg घी for rupees 127, Nabila ने 1 kg घी लिया, kg मतलब kilogram, है ना, हमने ये units पड़ी है, kilogram, milligram, okay, so the shopkeeper gave her back rupees 98, shopkeeper ने बचे हुए पैसे उसको कितने दिये, 98, after buying the घी, 1 kg घी, So, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, kilogram is written as kg, okay, did the shopkeeper give her the right amount, क्या, shopkeeper ने उसको सही पैसे लोटा है, है ना, आप भी कुछ खरीदने जाते हो, तो आप calculate करते हो ना, मम्मी ने 10 रुपे दिये थे, मैंने 7 रुपीज का ये खरीदा, तो आप shopkeeper मुझे कितने देगा, 3 रुपीज वापिस करेगा, बट shopkeeper ने 1 किये, 2 किये, या जाधा कर दिया, कम किये, है ना, तो आपको ये calculations, जब आपको चीजने खरीदते हो, तो उस cost of गी, cost of 1 kg गी कितना था, 127, है ना, तो अब आप क्या करोगे, minus करके देखोगे, obviously कि मेरे पास इतने पैसे थे, मैंने इतने का समान करीत लिए, हमें पास कितने होने चाहिए, so let's do it, so इस page पे नहीं है, next page पे ये देखिए, 245 minus 127, है ना, अब आप देखिए, पहले भी हमन पड़ा है, जब छोटा number होता है, उसमें से बड़ी value minus नहीं कर सकते, है ना, 245 पूरा number बड़ा है, 127 से, but 5 इटसेल्फ जो once की place पे है, ये ones हो गया, ये हमारा tens हो गया, ये हमारा hundreds हो गया, ठीक है, जो once place पे 5 है, आप उसमें से 7 minus कर सकते हो, क्या, नहीं कर सकते, तो हमने क क्या पड़ा था, borrowings, हम बगल वाले से उधार ले लेते हैं, एक number, एक tens उधार ले लेते हैं, ठीक है, ये tens की place है ना, तो हम सीधे 10 numbers उधार लेते हैं, मतला भी 5 क्या है, 10 और ले ले लेगा, तो ये क्या बन जाएगा, 15 है ना, और ये 4 है, 4 tens थे, तो इसने 1 tens इसको दे द लिखेंगे, तो 8 आ जाएगा, 3 minus 2 is 1, and 2 minus 1 is 1, तो 118 रुपीज उसको वापिस करने चाहिए थे shopkeeper को, है ना, shopkeeper ने लेकिन उसको कितने पैसे वापिस किये थे, क्या लिखा है, देखिए, shopkeeper गेवर बैक रुपीज 98, तो 98 रुपीज लोटाए shopkeeper ने, but actually मैं उसको देने कित 118, है ना, यहां आपने करके देखा था, तो 118 उसको देना चाहिए, the shopkeeper had to give नवीला रुपीज 118, so how much more money should the shopkeeper give नवीला, अब कितनी और रुपया उसको वापिस देना है, तो उसके लिए आ फिर से calculation करोगे, 118 देना था, minus लेकिन उसने कितने दिये, 98 रुपीज ही लोटा है, है ना, तो आप क्या करोगे, इसको minus करके देखोगे कि कितना more money उसको और देना है, shopkeeper को लोटा आना है, so 8 minus 8 is 0, and यह क्या बन जाएगा, 11 जो है, वो क्या हो जाएगा, यह 1 जो है, वो क्या बन जाएगा, 11, क्योंकि इसने इसका 10s ले लिया, इसके पास already 1 1s थे, है ना 1s 10s थे, इसने 100s की place से एक ले लिया, लेकिन यह 1s और 10s ही कह लाएंगे, भगल अगल में है, क्योंकि, इसने 100s वाले ने इसको नहीं दिया है, लेकिन 100s वाले ने 10s वाले को दिया है, तो वो 1 0 से 1 0, cancel हो जाता है, तो वो एक तरीके से 1s और 10s ही बन जाते हैं, ठीके, तो इसने इस से ले लिया, तो यह क्या बन गया 11 और यह क्या बन गया 0. So 11-9 कितना हो गया? 2, तो कितने रुपया और देगा शॉपकी पर उसको वापिस? 20 रुपीज. Okay, so this was the one question. अब देखे, practice time है आपका, इसमें question number 1 है, which is on page number 80. Baby tortoise is 33 years old. Mummy tortoise is 150 years old. How much younger is baby tortoise than mummy tortoise? Mummy tortoise की age क्या है? 150 years. और baby tortoise की age कितनी है? 33 years. तो पूछ रहे हैं, how much younger is baby tortoise? Younger मतलब कितना छोटा है, baby tortoise, mummy tortoise से. तो हम माइनस करके देख लेंगे, 150 माइनस 33. इधर भी 0 के पास 0 में से 3 नहीं जा सकता, है ना? तो यह क्या बन जाएगा? इस वाले 10s की प्लेस से 100, 10s and 1s क्या ले लेगा? एक 10s उधार ले लेगा. और 5 क्या बन जाएगा? 4 10s. यह ना? 5 10s, 4 10s बन जाएगा और 8 10s इसको उधार में दे दिया. तो 10 में से 3 गया, इस 7 and 4 में से 3 गया, इस 1. और यहाँ, 1 में से तो 0 माइनस करने थे 100s प्लेस पे, तो 117 आंसर आ जाएगा. तो यह आपको सॉल्फ करके दिया है, आप करेंगे कॉपी में, बेबी टॉट टॉइस is 117 यह यंगर दैन मम्मी टॉट टॉइस. ठीक है? आउमच यंगर की जगा? क्या आगया, बेबी टॉट टॉइस is 117 यह यंगर दैन मम्मी टॉट टॉइस. आपको क्वेस्टन में से यह आंसर फॉर्म करना सीखना पड़ेगा, ओके?